दोस्तों, ये खबर तो आपने काफी समय पहले ही सुनी होगी कि जब हमारा तेजस मार्क टू भारतीय वायुसेना में शामिल किया जाएगा, तब कई सारे पुराने फाइटर जेट को भारतीय वायुसेना से रिटायर कर दिया जाएगा। जो हमारा Tejas mark two fighter jet आने वाला है वो 4.5 जनरेशन का होगा, लेकिन इसमें कई सारी टेक्नोलॉजीज ऐसी होंगी जो फिफ्थ जनरेशन व सिक्स जनरेशन फाइटर जेट वाली भी इसमें इंडक्ट की जाएंगी। तो आप समझ सकते हैं ये फाइटर जेट कितना ज्यादा कैपेबल होगा। तेजस मार्क टू हमारा राफेल की टक्कर का फाइटर जेट बनकर तैयार होगा। लेकिन चूंकि आपको पता है कि तेजस मार्क टू परियोजना को लेकर हमेशा ही एक डिले ही देखने को मिलता है और इसकी जो डेडलाइन दी जाती है वो हमेशा एक्सटेंड ही कर दी जाती है एचएएल के द्वारा। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि इसकी जो डेडलाइन है वो पूरी तरीके से स्ट्रिक्ट कर दी गई है। इससे लगता है कि शायद अब तेजस मार्क टू की जो परियोजना है वो टाइमली खत्म हो जाएगी, यानी जो टाइम दिया गया है उसी के अंदर इस Tejas mark two fighter jet को भारतीय वायुसेना में शामिल किया जाएगा। लेकिन इसी को लेकर कुछ लोगों के दिमाग में कुछ सवाल चल रहे थे कि जो हमारा प्रोटोटाइप है वो बनकर तैयार हो जाएगा आने वाले साल में ही, लेकिन जो इंजन डील साइन हुई है अमेरिका के साथ में, तो जो भारत अमेरिका के साथ मिलकर अपना इंजन बनाएगा उसमें जो पहला इंजन बनकर तैयार होगा वो पांच साल के बाद ही बनकर तैयार हो पाएगा। तो जो प्रोटोटाइप है उसमें कौन सा इंजन इस्तेमाल किया जाएगा, एफ फोर वन फोर इंजन का ही इस्तेमाल किया जाएगा या एफ फोर जीरो फोर इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा। तो इसको लेकर खुद एचएएल के द्वारा ही ये कंफर्म कर दिया गया है कि कौन से इंजन का इस्तेमाल प्रोटोटाइप्स में किया जाएगा। दरअसल एचएएल के जो डायरेक्टर हैं आनंदा कृष्णन सर, उनके द्वारा तेजस मार्क टू परियोजना को लेकर ये काफी सारी क्लियरिटीज दी गई हैं। तेजस मार्क टू परियोजना के लिए दिसंबर 2024 डेडलाइन सेट कर दी गई है। इसका मतलब प्रोटोटाइप रोल आउट काफी समय पहले ही हो जाएगा, क्योंकि उसके टैक्सी ट्रायल्स वगैरह होते हैं और काफी सारी चीजें उसमें की जाती हैं। उसके बाद में फाइनली प्रोटोटाइप की जो फ्लाइट होती है वो कंडक्ट की जाती है। तो जो प्रोटोटाइप की फ्लाइट है वो दिसंबर 2024 में कंडक्ट की जानी है, यानी कि इससे काफी समय पहले ही प्रोटोटाइप बनकर तैयार कर लिया जाएगा। उसके बाद दिसंबर 2024 में इसके ट्रायल्स वगैरह होंगे। तो खबरें पहले ये आ रही थी, लेकिन इसको लेकर ऑफिशियल किसी भी तरीके का कोई डाटा हमारे पास मौजूद नहीं था। लेकिन अब एचएएल के डायरेक्टर खुद आनंद कृष्णन की ओर से बताया गया है कि जो तेजस मार्क टू के प्रोटोटाइप होंगे उसमें एफ फोर वन फोर इंजन का ही इस्तेमाल किया जाएगा और जो इसमें इंजन लगने हैं उन इंजनों को अमेरिका से भारत पहले ही लाया जा चुका है। कुल आठ की संख्या में एफ फोर वन फोर इंजन को अमेरिका से भारत लाया जा चुका है। आपको पता है कि पहले चार की संख्या में इनके प्रोटोटाइप बनाए जाने थे, लेकिन अब ये खबरें निकल कर आ रही हैं कि छह की संख्या में इसके प्रोटोटाइप को बनाया जाएगा। तो दो इंजन हमारे पास ऑलरेडी बच जाएंगे, क्योंकि आठ की संख्या में इंजन को हमने ऑलरेडी अमेरिका से भारत मंगा लिया है और इन्हीं इंजनों का इस्तेमाल इन प्रोटोटाइप्स में किया जाएगा। और एचएएल के डायरेक्टर की ओर से ये भी बताया जा चुका है कि जब 2026 से इंजन का निर्माण शुरू होगा तब निन्यानवे की संख्या में हम ऑर्डर इनका देंगे। और ये बात तो मैंने पहले आपको ये बताई थी कि टोटल 300 की संख्या में इंजन का निर्माण किया जाना है, जिसमें 100 की संख्या में इंजन का इस्तेमाल तेजस मार्क टू परियोजना के लिए होगा, बाकी 200 की संख्या में जो इंजन बचेंगे उनको एमका व टेडवीएफ परियोजना के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। एचएल के डायरेक्टर आनंदन कृष्णन की ओर से यह बताया गया है कि तेजस मार्क टू जो परियोजना है वो काफी ज्यादा तेजी से अब की जा रही है और अब ये अपने सही ट्रैक पर की जा रही है। इसकी जो डेडलाइन वगैरह दी गई है उसमें किसी भी तरीके की कोई अब डिले देखने के लिए नहीं मिलेगा। जो डेडलाइन दी गई है वो हम उसी पर काम करने के लिए पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं और हम पूरी तरीके से काम करेंगे भी। अब इसमें किसी भी तरीके की कोई डिले देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ऑलरेडी इसमें काफी सारा डिले हो चुका है। उनके द्वारा यह भी बताया गया है कि बड़ी संख्या में इनका मैन्युफैक्चरर किया जाएगा और 220 से 230 की संख्या में तेजस मार्क टू को भारतीय वायुसेना में शामिल किया जाना है। इसके लिए हम तेजी से काम करने में लगे हुए हैं। तो अब ये आप मान के चलिए कि एचएल के द्वारा यह कंफर्म किया जा चुका है कि इसकी डेडलाइन पहले काफी बार डिले हो चुकी है, लेकिन अब इसमें किसी भी तरीके का कोई डिले देखने के लिए नहीं मिलेगा। बहरहाल इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है, अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा।